मैंने तो सोचा भी नहीं था कि ये गुरुजी की मिहरत, उनका बहुत बहुत शुक्राना, एक मैं आज गुरुजी के लिए पहले थोड़े शब्दों में बताऊंगी कि गुरुजी क्या है, गुरुजी क्या चीज है? गुरुजी के लिए मैं बता रही हूं कि एक छोटा सा सूरे रूपी बालक, सूरे रूपी तेज बालक छोटे से गाउं में आया, वो गाउं के अधर डुकरी है, उस पैम जिस पैम उनका आना हुआ, डुकरी बिल्कुल छोटा सा गाउं था, देखो, आज वो सूरे रूपी बालक सारी वर्ड में चाविया, वो क्या है? गुरु जी का में बताने जा रही हो, कि गुरु जी एक साखशात इश्वर, रियालिटी में इश्वर हो, वो इश्वर कैसे धर्टी के आए? उसकी बाल देखो, कि वो एक ऐसी इश्वर हैं, ऐसी इश्वर हैं, हमारे 33 कुरोड देवी देता हैं, पर वो एक ऐसी इश्वर हैं, कि जिन होने सारे डिपार्टमेंट अपने हाथों में ले रखे हैं, हमारे इश्वर हैं इतने भी, सब के डिपार्टमेंट अलग लग हैं, कोई वाजू देवता, कोई जल देवता, किसी के हाथ में बितु हैं, किसी के हाथ में पालन हैं, एक ऐसी इश्वर हैं, कि जिसके पास सारा एक मुठी के अंदर पूरे डिपार्टमेंट हैं, यह हमने प्रेक्टिकल देखा, प्रेक्टिकल फील करा, कर उस पैम जिस पैम उनके पास हम गए, हमने उनको इश्वर नहीं समझा था, वो आज समझ रहे हैं, जितना टाइम वो हमारे साथ फीजिकल फॉर्म में रहे, हम तो उनके साथ मौज, मस्ती, ऐसे था, कि जैसे आपको क्या वर्नन करूँ, दिन रात उनके साथ हमने विताएं हैं, आज मैं उन पलों का ही वर्नन करूँगी, कि कैसे उस इश्वर के साथ हमने पल पल विताएं, आज उन पलों को हम याद करके रोते हैं, कि गरी कोई सुचते कि आप कैसे आएं, कैसे गुरुजी के साथ उड़ें, गुरुजी के साथ हम जब उनकी एंट्री दिल्ले में हुई, ऐसी इश्वर की किरपा हुई, कि हम उनके चर्णों में आयें, उस प्रणी हमने देखा कि उनकी चर्णों में कौन-कौन बैठते थे, उनके चर्णों में जितने भी बैठते थे सब पड़े लिखे थे, अनपढ तो वेवकूर बन सकते हैं, लेकिन पड़े लिखे ने वेवकूर बन सकते हैं, जितने IAS ओफिसर, जितने इंडिया के जनर क्रिकट के प्लेयर, बॉलीवूड स्तारे, बिर्ला, टाटा, वर वो एक से एक बड़ी तोफ गुरुजी के दरवाद में होती थी, और उस जगा के एक छोटी सी जगा हमें बैठने को मिली, लेकिन गुरुजी की इतनी किर्पा, इतनी किर्पा, उन्होंने हमें गले लगाया, कितना प्यार करा, उसका हम बर्नन नहीं कर सकते, गुरुजी के मैं बता रही हूँ कि जैसे मैंने बताया कि सारे डिपार्टमेंट आपने हाथ में रखे हैं, उन्होंने दिली में क्या सारे वर्ड में, हर तरह की बिमारी का इलाज करा, सबसे पहले जिए, जब भी कोई गुरुजी के शर्ण में आता है, तो उसकी साथ जलम की पीछे, और साथ जलम की आगे की फाई ऐसे खुलके हो जाती है, उनको तुरंच पता कर जाता है, जैसे हम लोग माता देखने आते थे, जैसे परशाद लेना, बड़े ऐसे टेटी निगासे देखते थे, तुरंच स्क्रीनिंग कर लेते थे, कि ये कौन है, कहां से आया है, इसकी फैमिली क्या है, गुरु जी का हमेशा कॉनेक्शन हमारे बॉड़ी से नहीं होता था, गुरु जी का कॉनेक्शन हमारी रूहों के साथ है, जब भी हम माता देखने जाते थे, तो ये नहीं कि हम सामने खड़े हैं तो वो हमें देख रहे हैं, नो, उनका connection अंदर की रूहों के साथ था और रूह का आपको बताऊं कि रूह नाइदर मेर नार फिमेर उनको दुरंट पता जल जाता था ये कौन है कहां से राया ऐसा कौन सी प्राइब्लम में आए जो गुरु जी ने हर नहीं की उन दिनों हम गुरु जी के पास बड़े से बैठते थे कोई आरा गुरु जी में को डाइप्टीज है कई वर कैवी देते थे मैं दाक्टर है मैं कोई दाक्टर है और तुरंट अकले पल एक सेकंड में उसका कावी कर देते थे एक आजमी आया तो माथा टीक ने लगा तो परिग रह था माथा ने टीका तो गुरु जी उसे पूछते हैं वही तू तीग अला है कहता गुरु जी मेरको फूलों से अलर्जी है और गुरु जी के चल्लों में पहले फूल होते थे हम लोग हार चड़ा देते थे कोई फ्लावर लेके आते थे वुके लेके आते थे बात में तो फैर बंद हो गया था तो गुरु जी ने कहा कि पास है और पास आने से वो कत्रा रहा था कि अगर पास आ गया मैं च्छी में बिमार होंगा पर जैसे ही वो गुरु जी के पास आया उसको कुछ नहीं हुआ डेली गुरु जी ने देखा कि उसको पास बिठा देते थे उसनी बताया कि मिरको ये प्राब्लम अब है नहीं है गुरु जी कि मैं बता रही हूँ गुरु जी कह रहे थे तीन चीचें बरसेंगी आने वाला जो पीरियड है तीन चीचें बरसेंगी डाइवोर्स डिप्रेशन और कैंसर पहले बता दिया था आज देखो वर्ड में जी तीनों चीचें बरस रहे है यहां का तो नहीं कह सकती क्या दिल्ली में तो घर-घर में यह प्रॉब्लम हो रही है कोई थर्ड स्टेज का कैंसर कोई फॉर्थ स्टेज का कैंसर और गुरू जी कैसे कोई सोच सकता कि फॉर्थ स्टेज के कैंसर को ठीक करने फॉर्थ स्टेज थर्ड स्टेज गुरू जी ने घर-घर में सब को है जोदी है पेग मैंने देखा पीछे क्वैज से कोई लेडी आ रहे थी उसकी छोटी सी डॉर्टर उसको दो साल की थी उसको भी कैंसर था वो उसको लेके मंदर आई बड़े मंदर आई और पंदरा दिन रुकी या एक महिना वहां दिल्दी में रुकी बाद में उसने बताया कि उसकी जितनी प्रॉब्लम थी उस छोटी सी बच्चे की वो सब ठीप होगी आज वो हालत है कि छोटी बच्चे से लेके बड़े तक ये कैंसर ऐसे बरस रा डाइवोर्स बरस रा डिप्रेशन घर घर में डिप्रेशन 99% जो रोड़ोग आते हैं मंदर में वो सब दुखी हैं एक परसेंट होगा जो सुखी है पर ये ऐसी है हमारी इश्वर कि सब को इन्होंने अपनी छत्री के निचे रख लेते हैं आप खुछ फिल करोगे जब आप मैसूस करोगे कि हम इनकी शर्न में आ गएं हम इनकी छत्री के नीचे खड़े हैं तो आप अपने आपको सेफ मैसूस करोगे ये करते हैं किते हैं ये करते हैं एक बंदा भी आजया ना वो सब दा करवा जलता है जो जरूरी नहीं कि सारी फैमिली ने आना एक घर का एक आत्मी दिया गया वो अपना भी कल्यान, परिवार का भी कल्यान पडोसियों का भी कल्यान और एवन रेलेटिव का भी कल्यान करवा की जगता है इतनी पावर हमारी इश्वर के इंदर ऐसे एक दिन मैं बता रही हूँ कि शुरू में हमें पता नहीं था कि गुरू जी के साथ हमने बात कैसी करनी है तो ऐसे हम मैंने आगे गई और रेवनी पता था कि जैसे हम आज सवरूप कहते है उसके मैंने इनको जाके क्या कहना मैंने कि गुरू जी तो ऐसी देखा उपर मैं क्या अपनी को फोटो ता दे दियो है कमली जै तेलों की फोटो थी लोड़ा है तार मां तार जोड़ी दी है मैंने सोचा पता नहीं कोई ऐसी बिज़्टी की तारे जोड़नी है क्योंकि उस ताम उमर का भी तकादा था कौन से ऐसी तारे जोड़नी है अंजान थे पर जब गुरुजी के साथ उस इश्वर के साथ तारे जोड़ जाते है उसे कोई नजर नहीं आता सिर्फ वोई नजर आते है दिवाने हो जाते हैं कुछ नजर नहीं आता काम वोई करते हैं आग उनकी दिवान की में रो, काम सब वही निक्टा देते हैं, जब रहमत करने पे आते हैं, ये प्रभु किर्पा करने पे आते हैं, एक दिन ऐसे बैठे हुए थे, हमारा ये था कि उनकी किर्पा से तकरीवन रात को कभी रेप छोड़ते थे, कभी सुबा हो जाती थी, हमें बहुत अच्छे उनकी चर्लों में वक्त मिला, तो एक दिन ऐसे बारा साठी बड़ा का टाइम था, तो कैसे किर्पा वर्षाई हो लोने हैं, तो ऐसे इशारा करा, तो एक सिंगल अंगल थे, पचास साथ हो उनके सब रूप लेके आये, आज सो उनकी बहुत बड़े-ब सब रूप लगते थे, तो ऐसे वो पकड के लिए क्या आई, गुरुजी के चल्लों में रख्या हुए, तो गुरुजी ने टांग के उपर टांग ऐसे रख्या हुई थी, और सारे इतने सब रूप थे, उनके ब्लैस कर रहे थे, तो में उनकी लेफ्ट साइड में बैठी तो मन में आया कि आज एक तो मिल जाएगी फोटो, आज फोटो एक तो मिल को जुरूर मिल जाएगी, इतने इतने क्या करने हैं, सब को हो सकता एक एक बांट लिए, एक मिल को भी मिल जाएगी, मन के अंदर मैंने सोच जा, जैसे गुरुजी ने सब सब रूप ब्लैस कर दि तो दोनों हाथों से उठाए, शर्वांटी, करचोली, करपला, जितने सवरूप थे वो सारे दर्सा दिये, उस टाइम सवरूप की भी गर्यों नहीं पता थे, सवरूप घर गए, जिसने भी मांगा, उसको इतकडा दिया, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, ममा, गुरू जी की फ फ्रेंज मांग रहे हैं उनको, सब सब भूप ऐसे तरहे हैं, तो ये उनकी रहमत, हमने कैसे उनके साथ पल पल विताई, एक दिन में बता रहे हैं की बेटा हमारा शेरूप कॉलेज नहीं ताल में पढ़ रहा था, हम कभी भी जाते थे बाहर गुरू जी को बता के जाते थ गुरू जी नहीं ताल जा रहे हैं, चुप कर गए, नहीं ताल गए, क्योंकि स्कूल से फोन आया था, उसके कॉलेज से फोन आया था, बेटा फोर्थ क्लास में था, कि इसको बहुत प्रॉब्लम है, बेटे को लेके दिल्ली लेके आई, और डॉक्टर चेक अप करवाया, से सारे करवाये, तो डॉक्टर बहुत नाराज हुआ कि वेटा आपका इतना सीरियसा, आप बच्चे का ध्यान नहीं रखते, तो शाम को मैं गुरू जी के मंदर उसको लेके गे, क्योंकि मैंने गुरू जी को कुछ नहीं बताया था, जब शाम को मंदर लेके गई, तो शा चोला जितना भी था, वाज के लिए डेली देते थे, तो पांच मेदी मैं वहाँ पांची लिखा तो गुरू जी रूम में बैठे हुए, तो जब थे गुरू जी ने कहा, शर्मा आँटी, हाँ जी गुरू जी गुरू जी, मुंदा कर देता तेरा ठीक, यह है ओईश्वर तो मैंने कहा, थैंक्यू गुरू जी, थोड़ी देर बाद चीप सवरत में जूठी चाए, बच्चे को किलाई, मतका नाटी थे, उनको कहा, शर्मा आँटी ने मुंदे मुटे, जब में रात को चले लगी, तो गुरू जी ने कहा, शर्मा आँटी मैं क्या हम जी, मुंदे कुछ भी नहीं था, जैसे मैं गुरू जी के पास शांको आई, तो गुरू जी कहने कह गए, किता फिर, देखिया, मुंदा किता ठीक किता अपाने, तो हम थैंक्यू जुरूर होते थे, थैंक्यू गुरू जी, ऐसी बच्चे का नाम भी उसका पहले अभी मन्नी हो था, उस उसके बात गुरू जी नहीं, हिमान्शो नाम दिया, वो गुरू जी जैसे बच्चा अभी मन्नी हो नाम था, तो बड़ा पतला सुकड़ा सा था, बिलकुल स्लिम ट्रिम था, जैसे उसको नाम दिया, हिमान्शो का नाम दिया, तो वो ऐसे फैल गया, तो मंदर आये, जब म क्योंकि हमारा गुरुजी के साथ बड़ा बात्षीत करने का अलग ही वे था हमने सोचा थोड़ी था हम तो अपने बड़े इजी वे से पाते करते थे चोटी डॉटर कहने लगे गुरुजी जब से आपने इसका नाम चेंज करा तो तब से यह ऐसे हो गया हाथी जैसे हाथी भी शकल बना के ना तो गुरुजी वो स्लैब के उपर बैठे थे तो गुरुजी भी हसने लग गए उसके बाद गुरुजी कर मैं वतारी हूं कि कैसे वो शादियां कैसे करते हैं बिमारियां तो दूर करते हैं गुरुजी जब बिमारियों के लिए भी कहते हैं एक दिन ब वह मार्वं दे ना बमारियाम पेर फंदतां को रुपा किदे दे फिर पंद DID कहते हैं, कि महा मरतन जाथ करवाओ लखः भी इह पट्दन दे है साथा तरी की चुटगी के काम है और रियालिटी में उनका चुटगी का काम है गुरुजी का गुरुजी तो ऐसे हैं इश्वर है जम दूट से भी खिच के लिए पिया आते हैं बंदे को ऐसे-एसे केस हजारों है जहां गुरुजी ने आजू को बढ़ाया उमर को बढ़ाया जम दूटों को भगाया इतनी पावर है उस इश्वर के अंदर कोमा के अंदर वेंटी लेटर के अंदर हो बंदा गुरू जी खिंच के लिए आते हैं ऐसी पावर है उसी इश्वर में अब मैं बता रही हूँ कि शादी कैसे करवाते हैं हमारे घर में एक फुरी जॉइन फैपली थी बच्चियां जादा थी तो बड़ी हमारी डॉटर उसका नंबर था तो ऐसी एक दिन मैंने कहा गुरू जी को पता था उनको पुरा ध्यान था एक दिन इवेंटनस से को बुद्वार को मैंने ऐसी घर में ऐसी चोली फैलाई करो मैं क्या आप किरपा करो नेक्स दे थर्स्ट दे कोई वीरवार ऐसे कोई काम पढ़ गया हमें मंदर जाना पड़ा जब मंदर गए क्योंकि डे टाइम में मंदर नहीं जा सकते थे तो हस्वें ने कहा कि जा रहे हो तो गुरू जी की लच्शी में लेते जाओ हम लस्टी में लेके गए जब गे तो बहुत दूप थी तो डाटर करने लगी एक अंकल आए तो अनोंने पानी दिवे बाद तो इतने में कहा डाटर ने ती गुरू जी कहा भी बठा के रखोगे क्यों अंदर नहीं बलाओगे धीरे से कहा इतने में अंदर से जोशी अंकल आए शर्मान की आपको गुरू जी बला रहे अंदर जैसे अंदर गए गुरू जी अपने रूमें सोफे के उपर लेट थे सोफे के उपर हमने वो ऐसे दर्शन करें वो आज तक भी याद है कि अपने बादों करके जैसे पूरे उस पाइम ऐसा था कि जैसे विश्नु भगान शेष रहिला पर लेटे है ऐसे दर्शन थे उनके हम दो लों अंदर गए शर्मान्ती पारदत्ती या तेरी चोली क्योंकि एक दिन गाने पहले कहा था शर्मान्ती पारदत्ती तेरी चोली हम बैठ गयों उनके पास चाही पी दवारा फिर चाही पी तो डॉर्टर कहने लगी कि गुरुजी मैं बाहर पढ़ने जा रही है थेंकिए बाहर पढ़ने जा रही हो है कम ली जे तेनु की लोड़ा पार पढ़न दी तेनु मैं बलस कर दता है कोई लोड़नी है चर्मांटी आजी की देना मैं गया जी बीरवार अच्छा चलो अगले बीरवार तक देखो की हो दा मौच्जा करो हम आगे घर में फ्राइडे को ही प्रोसीजर शुरू हो गया उनकी किरपा से कैसे प्रोसीजर शुरू हो आग कोई पुराना कार्ड पढ़ा था उस पे कोई फोन नमबर लिखा था वो कैसे छोटी डॉटर ने कंपेल करा कि ये फोन करो फोन करो फोन करो फोन करा प्रोसीजर शुरू हो गया Friday, Saturday, Sunday जैसे जैसे प्रोसीजर आगे बढ़ा और मैं डेली गुरुजी को बता रही थी कि गुरुजी आज ऐसे आँआँ देख दे जाओ देख दे जाओ हूँ अगले बीवार बच्चे का रोका हो गया वो अपनी बात के पक्के है अगर उन्होंने एक बात के दी तो बात के पक्के है उसके बाद शादी का टाइम आया शादी में उन्होंने डॉटर से प्रामिस करा हुगा था कि मैं तेरे बियाते आँआँगा आँआँगा तेरे बियाते प्रामिस करा वादा करा उन्ही भाते है हम की traditional way से गुझी को बताने गेने कि यह शादी का जैसे एक माई के घर में शादी बताने जाथा गुझी के साथ हमारा प्यार ऐसा था उस प्यार का रुर्णन करना कठिन है वो प्यार क्या चीज थी वो प्यार आज भी है ट्रडिशनल वे से जब बताने गए शाम के टाइम में था हमें पहले गुला दिया गुरुजी ने तो देखा एक नम आगी लेके आई है हमने पराद में लटू डाले गए थे बड़ी पराद में शादी के कार्ट थे गुरुजी को दिये वह में दिये बड़ी आई है मैं और गुरुजी देखो ये कोई बेट शिट दूएं, बचादे मेरे बेट दे बचा दे वह चार भाई एक भाई भैट पे बचाई बताते हैं कि वह चार दिलुजी ने नहीं उठाए उसके बाद गुरुजी उठे उठके उननोने अपने अल्मारियां पूले, अल्मारिया खोल की जो कपड़े निकालने लगए है, देख देखके, ऐः शर्माणति आ अगे उन्होंने फैब का, शर्माणती है चोकर कुड़ी दे घयाते से लाले, फे दूसरा शर्माणति मेरे आगे उनने कपड़ों का धेर लगा दिया, चल कुड़ी दे, गया दे, इस वाली सारे उसके बाद लाल रंग की शूस निकाले स्पोर्ट्स शूस लाल रंग की जूते निकाले फ्यारगांटी में कहांजी गुरुजी ए प्राणी लेवी ले जा प्राणा दमाद को कहते हैं शाती तो अभी नहीं हुई थी एला चूक, प्राणे लेवी लेजा थैंक्यू गुरुजी शाती पे आई सबसे उसे 31st January ठंटा दें था, कैसे गुरुजी की काफ लायक गाड़िया आई और कैसे गुरुजी ने वो शाती अटें द्राण अब बच्ची की शाती हो गई जिम्मयवादी सारी गुरुजी की है शाती के बाद क्या हुआ 2009 में गुरुजी का चोला छोडने के बाद 2009 में उसके husband विमार हो गए वो ऐसी health problem थी वो ऐसी health problem थी कि वो माइनस पिला गए माइनस पिला गए उसके बाद गुरु जी ने कैसे उस बच्चे को लाइफ दी वो खुदी उन्होंने बताया कि मैंने तेरा कल्यान कैसे करा उसका कल्यान क्यों करा डार्टर की वजा से क्योंकि वो गुरु जी को बहुत प्यार करती है गुरु जी ने उसके सुहाग को कैसे बचा के रखा गुरु जी ने फिर एक दिन कहा इवित तेरी अन्नी उमर सी तेरी अन्नी उमर सी ते मैं पुट्थी कर देंती है पुट्थी कर देंती है उसके बाद डॉक्टर्स ने declare return दे दिया उनके एक daughter थी doctor's ने declare कर दिया कि अगला बच्चा नहीं हो सकता और करना भी मत और होगा भी अगला बच्चा नहीं होगा मकर संक्रांती को वो गुरुजी से माग देगे बच्चा ये देखो कि अगली मकर संक्रांती को वो बच्चे को माथा टकाने गए आज वो बेटा पांच साल का छे साल कया बहुत अच्छी रूप गुरुजी ने दिया बताओ जो impossible चीज़े हैं वो गुरुजी ने ठीक करी है तो कैसे न वो different type के इश्वर हुए ऐसे ऐसे उन्होंने दिली में ऐसे ऐसे बच्चे दिये मुंडा देने में तो फंजामी में कहते हैं मुंडा मुंडा देने में तो वो मार है बच्चा देने में मार है के लोग सोचते हैं कि बच्चा नहीं हुआ के लोग सोचते हैं शाती नहीं हुई नो जी हमारी तो गुरु जी ने शाती करी नहीं, हमारी तो इतनी उमर होगी नो, गुरु जी को सब पता, सब ध्यान है वो क्यों नहीं करा, क्योंकि वो आपके लिए ठीक नहीं था गुरु जी अपनी संगत को दुख नहीं देना चाहते वो कहते हैं मेरी संगत सुखी ले जे गुरुजी के किर्पा है जे गुरुजी की रह्मत है ऐसे एक दिन गुरुजी के मैं बताती हूँ कि वो घर में कैसे आते हैं उस टेम हम लोग चंडी गड़ बैटे हुए थे उनके साथ जब जब भी वो गुरुजी आये तब तब अपने रोग से रोभीले पन से चंडी गड़ बैठे है तो हस्वेंट बैठे हुए थे गुरुजी के साथ शर्मा आ रिया मैं दीर बार आ रिया तेरे कर मंगल बार बैठे हुए थे ये तो पिल्डी काँ के लिया गुरुजी अगले बीर बार रहाय कमला जिया जड़ा परसों आ रिया बीर बार ये तो पसीने चुट गए क्योंकि गुरुजी का आना असान नहीं है गुरुजी जब ही आते हैं अपने संगत के साथ आते हैं संगत को ले के आते हैं गुरुजी गुरुजी आ रहे हैं इन्होंने अलग से जाके फोन करा घर में डॉटर को फोन करा कि गुरुजी आ रहे हैं घर में तो खुश्यां चाहें बच्चे नाचने लगें बताया जॉइंट के अंगी जी तो नहीं करा, गुरू जी आ रहे हैं, उसके बाद हम उनी के साथ थे, जब हम वेटनस ने नाइट को आई, शां के टाइप आई, देखा तो घर की जो हालत थी, पूरा अंटाइडी घर, सारे तीस, बतीस, सीतर सोफे थे, वो सब खुले हुए हैं, पर्दे सारे उत्रे हुए जो मशीन वाले हैं, वो जो लेपर वाले, जो करते टेलर बगरा, वो सब लगे में, इतना गुसा चड़ा हैं, हजबन को इतना गुसा चड़ा, कि भी जे क्या करा घर का हाल, कल गुरू जी आ रहे हैं, और जे आज क्या करा, मैं आपको बताना चाहरी हूँ, कि जैसे हम सत् जब गुरू जी भैराते हैं, तो हम इंतिजाम ने करते हैं, यह हमारी गल्थ फहमे हैं, कि हमने लंगर बनाया, हमने दरवार सजाया, हमने फूर लगाया, नो, वो गुरू जी ही करवाते हैं, अपना प्रबंद वो खुद ही कर लेते हैं, जब रात को डान्ट मारी आपा पापा गुरु जी को रड मैरून कलर का कर पाँद कर लाए है अग्रें नियुक्त है। ये देखो अगले दिन थाज देखो घर पूरा टॉं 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 गुरु जी दी गाड़ी आ गयी। फटा-फट अब गेत के अंदर और मैंने भी पूरी संदट पहले ही आ चुकी थी काफी परात भी मैंने फूलों की लेके गाड़ी के जैसे गाड़ी आ रही है और मैं फूल वर्सा आ रही हूं गुरू जी की उपर ऐसे हस रहे मुस्करा रहे हैं आरती उताही अंतर आ रहे हैं बच्चों ने भी जैसे जिस रास्ते से गुरु जी निकले उस रास्ते पंखों के उपर वो फूलों की पतियां लगा रखी थी जैसे गुरु जी निकले स्विच ओन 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 तो जो पतियां थी वो देखने वाला सीर था कि कैसी परस रहे हैं गुरु जी के उपर फूल तो कैसी आते हैं, गुरु जी से पूछा, गुरु जी, संगत के लिए तो अलग लंगर बनता है, गुरु जी से पूछा, गुरु जी क्या खाऊ गए, उल्ले, मैं क्या खाना, अलू दी सब्जी बना लियो, पनेर दी पुर्जी बना लियो, उनका खाना कितना इजी खाना थ एक दिर मैंने देखा मंदर में थे हम तो गुरु जी किचन में गई चंदन था किचन का वो जो काम करता है की बनाया आजया की बनाया गुरु जी प्राउंटियां बनी है अच्छा फटा फट प्लेट की तरफ भागा थारी लेने के लिए वो कंजरा मैंनों देरे अदे हतते दे ऐसे प्राउंटि रख ले गुरु जी ने अचार रख दे उपर अचार रख दिया लेके प्राउंटि बहर आगए दो ग्राणिया काई आदी प्राउंटि कोई चंदी गड़ से आए हुए थे उनको दे दिया उनका भेद हम पान नहीं सके उन्होंने हमें एक भी सिंगल भनकनी होने थी कि वो क्या है जब हम बैठते थे उनके साथ वो ऐसे सब लोग आ रहे अपने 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 समस्यं लेके आरे है गुरूजी जी है गुरूजी बो है उन्हाँ कर अंगार गुरूजी मेरे तक कोई भी बच्चा दी है हैं, गुरुजी मेरे कच्चा नहीं, मेरे योट्रस नहीं है, ले, आप अनु की लोड़ा योट्रस दिया, हैं, आप अनु की लोड़ा, अजी टीबूच फेट कर देना, उनके अंदर इतनी पावर थी, गुरुजी के अंदर, कि हमारी अंदर की एक, एक, चीज, नस, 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 वो बिमारियों को भी कनवर्ट कर देते हैं, कोई भी बिमारी हो, किसी को, अब मैं बताऊं, कैंसर ही हो ना हो, जब किर्पा वर्षा देते हैं, उसी बिमारी को, वो किसी और भूप में कर देते हैं, एक दिन गुरुजी के ऐसी मूट बना, हमारा लेनी ताल के आगे, रामगड रिसोट है, मूट में आया, बच्चों की तरह जीद करी, मैं तो रामगड जाऊंगा, जैसे वो कहते थे, मैं बीरवार कारा देना, मैं तो रामगड जाऊंगा, तो हम घर में थे अभी, पता चला, सब को कह रहे थे, चल तू भी गरम कपड़े लेया, मैं का लास्ट मन था, चल तू भी गरम कपड़े लेया, कर पाज, शार्मादेर जौडते जाना, और हमें खबर नहीं, खबर आई घर में, कि गुरुजी जारे रांगड, इनको बताया, यह कते नहीं, अभी नहीं, अभी गुरुजी को किसी तरह रोको, उनको गहो, कि सिर्फ आठ दिन दे दे, क्योंकि जिस वेसे मैं गुरुजी का स्वाकत करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ, कि दिल्ली से नेनी ताल का जो रास्ता, उनका वेलकम हो, और कैसे संगे गुरुजी अकेले तो जाएंगे नी, संगे साथ जाएंगे, बहुत स्पार्शे लगाएं, नहीं माने, जाना तो बुने जाना, आगे शर्मा आगे, शर्मा तेलों की तिकत आया, वो कहते गुरुजी थोड़े देना ना, फिर रुक जाओ, है कमलिया, आप पर बनावा ते अपे खामा गे, लौजी रात को ही, बारा मजे गाड़िया चल पड़े, बस चली, साथ में पूरा गाड़िया, काफला, सब चला, एक बताते ही कि कोई, किसी की बुकिनी बाहर की थी, तो नहीं की थी, वो भी मिरिकल पंजाब से आई, एस आफिसर अपनी वाइफ के साथ आए, वो तो वैसी माथा टेकने आए थे, वो तो वैसी माथा टेकने आए, हैं, तू कित थे जा रहे हैं, पी तुवे ही गुरुजी जा रहे, हैं, कमला, शर्मा दे रिजॉर्ट ते चलो, शर्मा दे रिजॉर्ट ते चलो, लौजी हमें, मैं घर में अपन डाटर के साथ गुरुजी के लिए गाड़ी जो भी थी कि उनको बेडरूम बनाना उनका सारा समान गुरुजी का नहाने का धोने का सब समान कैसे जो अंदाजा थोड़ी बहुत अकल आई उसके उनसार मेंने वो त्यार कर लिया चल पड़ा काफला गुरुजी का गुरुजी की बराद टाई भी होता था एक जैसी बराद चलती जा तो अग रास्ता लंबा था रात को गुरुजी कहते हैं मैं तो बस्ट में बैठूंगा हालांकि बहुत बड़ी बड़ी गाड़ी थी सबकी गुरु जी इधर बैटो ना मैं संगतनाल बैटना आगे वाली सीख पर यह सी बैट ले अग शुखा का टाइम हो गया तड़की का टाइम हो गया लोगों ने फ्रेश होना था शर्मा किते हैं अलों फ्रेश होना सब ले कोई चाग पाणी पीनी है शर्मा जी की वैसी डरे देखा तो सोनिया होटल रास्ते में पड़ता तो वहाँ इनोंने गाड़ी हलाकि वो होटल हमेशां फुल रहता तो इनोंने गाइट करा कि गुरु जहां सोनिया होटल है जहां रोग देखते हैं पर इनको डर था कि मुश्कल पढ़ेगी, सारे कमरे भूग गए जब वहाँ पहुंचे सोनिया का मालिक कभी नहीं ऐसे मिला वो मालिक आगे आता मिला ये कौन थे? गुरु जी अपनी आपी सब सिस्टम खोल देते हैं अब मालिक आगे आ रहा तो ये भागे गए फटा फट क्योंकि गुरु जी ने तो स्मार्ट पैंचर डाल हुई थी कि गुरु जी को परचान लेगा नहीं और मेरे को कोई उल्ट दोस्ता पक्ता कोई बात ही ना करते ये दोड़े गए उसके कान में कहा कि ये गुरु जी हैं हमारे उसने नमस्ते करें पर नाम करा तो गुरु जी ने उसका नाम लिया हाला कि इन्होंने नाम नहीं बताया था वो कहता आज तो सारे कमरे खा लिये सारे कमरे खा लिये कहता जी हमें सामझ नहीं है क्यों कमरे खा लिये सब जितने संकती सब फ्रेश हो कि आई सब के लिए गरम-गरम चाई बने सब कुछ बना गुरु जी रांगड गए शुबा होगी जैसे रांगड गए इतनी प्यारी स्वरकी धर्ती गुरु जी खुश होगे कहां दिली में गर्मी 45 टेंफरेचर कहां ठंडी-ठंडी हवाई गुरु जी वहां पॉच्चे दो अशरु माँ अधिगा रजयाटाै वो किते हमारा ले है अगरु जी मेरा ले अशारा ह आपका जय हाऊ कि गुरु जी थोड़ी दिन के लिए वहां गये थे गुरु जी बहुत काफी दिन रुखके वहा है रोज गुरु जी किया करते थे फोन होना, दिलिंग, वो आजा तू भी, बहुत मौच्जा, स्वार गयर, ठंडी ठंड है, एक्थे तार जाहियां चल दिया, आजा तू भी, रोज संगत आती थे, वहाँ अब लीव ने करेंगे कि कैसे प्रबंद हुआ, ऐसे था जैसे, दिन रात, सुबह के नाश्ते बैर के खाने चल रहे हैं, और रात के डिनर लंकर चल रहे हैं, और ऐसे था, कि जैसे उन लोगों को भी बहुत नजदीक आने का मौका मिला, जिनोंने कभी गुरुजी से बात ने करें थे, उनको नजदीक बैठने का मौका मिला, देली गुरुजी कभी कहीं, कभी कहीं, घ वतर्पिक्षे चलो सबसे прावरे относional से रचультपा बनी तर्च को को तो अर्ची के सबसे ही तर्चन करतेuku अर्चीर के रहा जोगे हैं एक मोटनलीस चालिस मिंट कर स्टेज म jullie टेक्षंस नյंसे ऀससे हकए हैं कमला तैयों की रोड़ा जान दी तू आपना पिछे देख अपने इस सारे माल रोड़ा खुख खुर जानिया जब गुरुजी वहां गए गुरुजी पैदर चल रहे माल रोड़ के उपर वो सीन इतना प्यारा सीन है और सारे संगत पीछे चल रही है माल रोड़ पे स्पीड से चल रहे है उनकी स्पीड बहुत जादा थी गुरुजी की ऐसे भाग देती इतने में मेरे को दियाना आया माल रोड़ पे एक दिल्ली से नैडी ताल के लिए टूरस्ट बसे चल दी थी नासर की उनको मैंने फोन करा उनके तेरा चौदा साल होगे कोई बच्चा नहीं था अलाथ नहीं थी तो मैंने सुचा चलो यह वक्त है कि गुरुजी से वो मिल लेगा मैंने फोन करा तुरंत नासर उसकी हाइट बहुत लबी थी वो बाइट लेके आगया स्क्लीर से गुरुजी चल रहे थी वो भी साथ चलने लग गया गुरुजी ने बड़ी ऐसे पेपल निगा से उसको देखा करने ओए नासर दो दो बीवी यह गई बैठा इशू एकदा भी नहीं है एकदा भी इशू नहीं है और हमें पता नहीं थी उसकी दो बीवियां क्योंकि हमें तो यह की बताई हुई थी इतने लिए क्या करा गुरुजी ने नासर भाई की दुकान के आगए रोक ले उसकी दुकान के अंदर गए बाहर बैठे गुरुजी के एक चियर लगा दी नहीं हम जितनी जिसंगत थी वो सारी आस-पास गुरुजी क्या खाऊ गए हम सोच में और चलो चली ले आओ चली भुट्टे को कहते हैं पंजाब में चली कहते हैं चली ले आओ गुरुजी ने चली खाई वो ऐसा था कि गुरुजी चेर पे बैठे थे आस-पास सारी संगत थी भीड लगी हुई थी तो जितने भी टूरस्ट आये थे वो हमें सोचा कुछ शूटिंग चल रही है तो वो लोग भी आगे हैं वहाँ बोटिंग करें सकने हैं इंजाइ करा गुरुजी के साथ गुरुजी ने नितल क्लब में गए बोटिंग मार्केट में गएं जहां भी माल रोल की सारी दुकाने आया कभी किसी के अंदर दुकान के अंदर आज भी वो प्रिन्स की दुकाना एक वो हमेशा जाद करता वो करते जब से उनके चर्ण हमारी दुकान पर पड़े हैं हमारे बारे ने आरे हो गए अब बाकियों के बता लिए कितने हुए होगे बोडिया मार्कीत में गए सब जगा गए उनकी रहमत बहुत है जब दिली वापस आए शर्मा स्वारगांच अच्छे पले वैटे सी नरकांच आ गए होने से जोंकि टेंफरेचर और बढ़ गया था 48 टेंफरेचर हो गया था तो ऐसे है जब जब भी वो आए अपने रोप से आए और अपने दावे से आए गुरुजी गुरुजी के साथ हमें बहुत अच्छे मौके मिले कभी उनके साथ आज धुरुगरी में उनका स्थान जो है चारो धाम बन गया तब पुराना घर था उनका पुरानी घर में गुरुजी के साथ जाते थे जब उनकी मदर का टाइम था कभी दिमार हो गए कुछ हो गए तब वहौत ही गुरुजी के साथ कभी जलंदर कभी लुध्याना कभी पटिलाला उस इश्वर के साथ बैटने का बाते करने का बहुत अच्छा मौका मिला एक दिन ऐसे दो धाई बजे का टाइम था इतना बड़िया हमें मौका मिला कि हम तीनों बैटे थे अपनी पूरे मस्ती में तो हम ऐसी उखे चर्ण दबा रहे थे एक दम उखे उठके खड़ी हो गए हम भी खड़ी हो गए उस दिन बाई चांस कीचन में ना आस ना पास कोई भी ने था उनके रूम में गए रूम में गए तो वो ऐसी अपने चारपई पे बैट के उपर ऐसे बैट गए इशारा करा तो हज्बेंट जो थे उनके चर्ण दबाने लगे डाटर उनका हाथ दबाने लगे और उनके येलो कलर की लाइनो वाली शर्ट आने हुई थी तो शर्ट को उन्होंने न ऐसे पीछे से उपर करा हुआ था इशारा करा कि इसको प्रेस करो क्योंकि गुरू जी के काफी कश्ट ले लेके उनकी बोड़ी एक खुरती थी तो मैं भी गुरू जी के साथ बैटके उनकी देर कैसे मल रहे थी तो शर्माणटी मैं किया हाथी गुरू तेरे हाथ था चोटे-चोटे रहा फिर मैंने जोड से दवाना शुरू किया वो खुशबू जो हम लेते हैं वो खुशबू जो हम लेते हैं उनकी बोड़ी से उस पैम ऐसी क्रेट हो रही थी जैसे बादर निकल रहे जैसे पानी को बोई करो ला वो धुँआ पूरा निकलता और वो ऐसे लग रही थी कश्वू कि जैसे अंदर ही निकल गए हैं इतने में देखा डाटर को क्या दिखाया उन्होंने कि उनकी नाभी के अंदर ऐसे वही कश्वू जो मैंने बताया धुआ ऐसे गोल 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 भूम रहा था हैं डाटरों को करने लगे कर ले प्रमांड़े दर्शन कर ले चलो नमस्ते चलो में मौजा करो यह उनकी है रह्मत उस इश्वर के साथ हमने कैसे एक दिन मैं आपको बताऊं कि वो संच सच सच खांड़का प्रशाद कैसे निकालते उनकी दुनिया ही और थी वो आज भी उनकी दुनिया ऐसे है क्योंकि उन्होंने हमें पता ही नहीं लगने दिया कि वो एक साखशात इश्वर है इश्वर जब जब भी धर्ती पे आये उन्होंने कभी मैसूस नहीं होने दिया कि मैं इश्वर हूं क्या भगवान कृशन को जब आये तो जशोदा को पता चलने दिया कि इश्वर है इवन पाटवो को भी नहीं पता चला कि जो प्रिशन है वो एक साक्षात इश्वर है तो इसी तरह हमारे गुरू जी है एक दिन ऐसे कोई गुरु जी के भकता आए बहुत बुरानी बात है तो उनके दोस्तुने कहा कि गुरु जी कंदर जाना टे आं में तो पंजाब जाना मैं तो बड़ी कोख लगी है और वो कहने लगा नहीं मैं गुरु जी के दंशिन करने ना है बहुत जीत करी, वो कहता, देख, अगर तू नित गुरुजी के दर्शु करने, सिर्फ दो मेंट पर जाई, मैं बाहर गाड़ी में इंतजार करूँगा, वो जस्टिस लिग थे, जो बाहर इंतजार कर रहे थे, वो अंदर गए, गुरुजी तो अंदर जामी है, उनको तो होती थी, जब छुटे जए तब यह, अगरवाइस हम नहीं जा सकते, वो गुरुजी के पास बैठे, तो कैसे जाए बाहर, जो बाहर का आदमी था, वो इंतजार कर रहा था, कि अभी नहीं आया, अभी नहीं आया, अभी नहीं आया, हार के उसमें देखा जाके, मैं उसको पकड़ के लेकिया, जैसे वो हाइट लंबी थों की, जैसे ऐसे करकी अंतर निकले, गुरुजी कीचन के आगी, कुर्शी के बैठे हुए थे, लंगे आओ, लंगे आओ, गिल साब, आजाओ, वो अपने आप नाम लेते थे, वो जानी जान थे, वो सब पताता है, जाकी बै फिर क्या खाऊगे? केता ची जो खिलादो के खालांगे अपन, क्योंकि उसunda बूख बहुत लगी थे, उस्त बी उशनेले का ताब जो जाके खाना गेंगे, गुरुजी कहने च्रुछी के देंने, क्या खाऊगे, यो खिलादो के खालांगे अपना। गुरुजी ने ऐसी हाथ करा तो गरम-गरम प्रॉटे सच खंड के आई। लौ जी खाओ वो खा गए। वो तो कहते हैं मैं आउगां करके फटा फट कताम करें। कि प्रॉटे सच खंड गे थे। गुरुजी कहते हैं फोर खाओगे तुसे ही। कहने दे खला दो जी। तो बारा फिर हाथ करां। तो गरम-गरम प्रॉटे फिर आ गए। खिलाई। फिर वो चर्लों पे लेड गिया। कहता है ये चर्ल छोड़के दर छोड़के मैं नहीं जम कर। हमेश्या के लिए वो गुरुजी का भगत रहा। इस दिल ऐसे ये भी कहने लगे। हस्बेंटी कहने लगे। गुरुजी साच खान का परशाद दिखाऊना। जैसे कोई बच्चे करते बाते हैं। साच खान का परशाद दिखाऊना। क्योंकि हमें पता ही था कि गुरुजी क्या चीज आ। दूसरे दिन गुरुजी ने क्या करा हम बीश-कचीज लोग थे। मेंह श्यक्यका भी बैठी रिति उसे। गुरुजी ऐसे बैठी मेर थे। तो क्या देखते हैं। गुरु जी ऐसी हाथ करा, वो ऐसी हाथ करती था, ऐसी हाथ करा, पहले तो हमने देखा कोई छोटा सा लड़ु आया, इतना था, वो गोला बढ़ते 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 इतना बढ़ा हो गया, गुरु जी ने उसको दिया मिलका को, गुरु जी मैं परशाद सबको दे दो, हाँ दे दो, सबको उन्होंने एक एक कम दिया, इतना इतना परशाद दिया, वो परशाद का जो एक कम था, हमने जब मूमें डाला, ऐसा था जैसे सेंक्रों, खश्वू की बॉटलें हमारे अंद चले गया, ऐसी वो खश्वू थे, ऐसी वो सच खंड की चीज़ें, ऐसी क्रियेट कर देते थे, ये तो उन्होंने मानव जनम लिया, तो उन्होंने मानव जनम लेके, हुमन विंग होके, तो थोड़ा उसी टाइप का दुनिया को दिखाना था, वो तो एक बॉंद थे, संगत के भीच में, उनका चोला चोड़ना भी जरूरी था, जब चोला चोड़ा, क्योंकि दुनिया का कलियान करना था, उस तक हिम बहुत, मैंने बताए, लिम्टर फ़ेट संगती, तो चोला चोड़ा तभी दुनिया का कलियान हुआ, आब वो फ्री पंची है, अब तो फ परकान, कनेटा, आस्ट्रेलिया, सब जगा गुरुजी, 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 दिली में आप जाओगे, घर-घर में मंतर, एक दिन ऐसी बड़े अराम से बैट हुए, ऐसी बैट ही सोच रहे थे, अचाने कुल से मूल से कुछ न कुछ निकल जाता था, है, साई देता, सौ साल बात मंतर बने या, अप आदे जानते मंतर बन जाने, करकर मंतर बन ले या, तो हम सोच रहे थे, कुल गुरुजी कपे मार रहे, ऐसी हो सकता है, एक दिन हम बड़े मंतर गए, कंस्ट्रक्शन चल रही थी, तो, हस्पें गाड़ी ट्राइ और मैं वैक वाली सीथ में, बीच में, ऐसे में बैठी थी, बाते करते हुए जा रहे थे, तो, जैसे हम बड़े मंदर से पहले, एक जगा आती है, शर्मा एक एड़ी जगा या, या, ये कहते, गुरुजी ये तां फटेपुर वेरी है, एते तक लेना लग जाने है, अप चप सकती हूँ, पर आज, देखो, लाखों क्रोरों, गुरुजी के मंदर में फंक्शन होते हैं, लाखों लोग पाइंट से, लाखों लोग पाईंट से, लाखों लोग पाईंट से, लाएने तो दूर की बाद, उनका, छे-चे घंटे के बाद नंबर आता, ये हैं वो जब हम बड़े मंदर गए तीनों आगे देखा तो गेट के अंदर जाने लगे गें माली को वाजे दी ओए माली कित्यां तुम माली ने फॉरन गेट भोला फड़ा फड़ा लाइटे जलाई कित्या दरी मालन वो ओर्डर एक सेबिन में दे देते थे चौल मिट्व चौल बनाओ अधी रात का टाहिमा मिट्व चौल बनाओ हम बैठके जो में दर्वार उसके बाहर उसमें फटा फट माली ने चार पाई लाए जैसे गाउं वाली चार पाई होती थी ना बुनी हुई चार पाई बान से वो चार पाई लेकर वहां बहार रहां करती बिछा दे एक तकिया दे दिया गुरू जी लेड़ गया और मैं भी वहां एक पीला राउस के साथ ऐसे बैठ गई राट को देखा मैंने जैसे गणी देखी गुरू जी तो अपकी मस्ती में लेटे हुए यां मैंने देखा बारा बज़ गया एक बज़ गया दो बज़ गया ठाई बज़ गया तो मैंने बैठे-बैठे सोचा, मैंने का देखो माती हो गई है, टाई बाती गया, इंको गवरे नी है, मन की अंदर सोचा, बैखे स्वीरे स्कूल जाना बच्छों ने, एक सेकंड नहीं लगाया उपने में, बाती गे टाई, मन की बात को वो क्रंट की तरह लगती थी उनके, और एक सेकंड में उनको पता जल जाता, वो आज भी है, वो की चीज़ें आज भी हैं, उनके साथ हमारा लाड प्यार दिवानगी कैसी थी? बहुत प्यारी दिवानगी थी, वो बहुत प्यार करते थी, उनको चाहे पिता रूप में मानो, माता रूप में मानो, भाई रूप में मानो, बच्चे के रूप में मानो, भगवान कृष्ण को कितने रूप देते हैं, इश़्र को कितने रूप देखते हैं उनको भी किसी भी रूप में आ आए वो हाजर है उनके साथ क्या हुआ वो गुरु जी जैसी ऐसे बैठते हैं आज भी वो साखशाथ बैठते हैं जब उनको बूलाते हैं वो साखशाथ बैठते हैं और अपनी प्रेजन्स भी बता की जाते हैं और उनको बैठना ही पड़ता क्योंकि उनको संगत बहुत प्रियर तो ऐसे हम लोग ऐसे बैठते थी सामने तो मैंने देखा मेंने का गुरू जी अनो थोड़े कम्जोर से हो गया अपने अन्दर माइं के अदर सोचा अग्शूर से लग रही हैं मैं बने सिंपल वेले से बात सोच लेता मैं लगता है इनको कोई, हम लोग सारे देखते हैं को इनको भी बचा रखो कोई नजर लगती होगी। तो मैंने सोचा इनकी कोई नजर उतार दें। घर में जाके मैंने प्रांग करा कि इनकी नजर उतार दें। जब घर में अगले दिन तो बहर के टाइम देखा कि घर की अंदर की चन्में भी कोई नहीं है, आसपास कोई नहीं, बच्चे भी नहीं है इसकोर से, तो मैंने वो लारल जो मिर्च होती दिन दिवा दी, वो ली चार पांच जैसे उतार दे नजर, मैंने हमारी घर में कुर्सी जिसके ओपर गुरुजी बैठते थे, आके, तो उसके ओपर हमने एक सब रूप रखा हुआ था, तो मैं फॉर मिर्च लेगी कोई देख ना ले, मैंने ऐसे ऐसे घुमाके, गैस के ओपर जला दी, और तसली होगी मन को शांती होगी, कि अब तो ठीग हो जाएगी, नजर उ बहुत था उनकर, शांके टाइम मैंने तो तसली थी भी उतर जाएगी, शांके टाइम ऐसे बड़े एजी वेसे, ऐसे बैठे हुए थे, रूप के अंतर, हैं, आगी हैं, मैंनो नजरा बढ़िका लग जाती हैं, तो मैंने एक गम उस पर हम हिरान हो जाते थे, कि इनको पता केसे चल गया कहां घ्र है हमारा और कैसे पता चल गया इक दिन ऐसे प्यार में लाड में जैसे बेटी के लिए सुहाग करते हैं तो बेटे के लिए गोड़ी करते हैं, तो ऐसे जैसे आजकल भी लोग केई शब्दभू बनाते हैं, क्याब पीछे एक वीडियो आया था मैंन नालाक मलाके तो अपनी धावलाई हैं अपने प्यार का इजहार है तो मैंने भी घर में ऐसे प्यार में बड़ी मस्क में घुडियां का भी शुरू करती यह से काम भी कर रही थी और वो भी कर रही थी शाम को जैसे में आई गुरू जी के बात से करते हां उन सालों शादी करन तो ऐसी वो मन की वाद को ऐसी जान लेते थे उनके साथ हमने पल पल ऐसी पिताया कि उसका किताबें भी लिखने तो भी वर्नब नहीं किया जा सकता लाखों क्रोडों जीबे बेशक हो पर उनकी महमा इतनी गहराई से है उनकी मेहमा एकनी कहराई से है, उसका वर्णब नहीं किया जा सकता है, आज बड़ा मंदर है, बड़े मंदर की अंदर हमारी घरते हैं, दो मेहमान आ जाते हैं, आफ़त आ जाती है, उसे नैसा है कि हमें बड़ी सेटिंग करनी पड़ती है, कुछ इखाने पिने बनानी है, व अहां तो थरस्टे, फ्राइडे, सेट्रडे, संडे लाखों रोग आते हैं, गुरु जी की ही पावर है, वो बड़ा मंदर जैसे भगवान श्रीम का कैलाश परवता ना हैड़ कॉर्टर, तो वो ही हैड़ कॉर्टर को है, गुरु जी एक भोले नात है, बंडारी है, दिया जवान है, वो हैड़ कॉर्टर है, जैसे क्लास में टीचर अपना एक मॉनीटर रख लेती है, मॉनीटर रखती हैं, तो निश्यत हो जाती थोड़ी, कि हाँ भी मॉनीटर क्लास को संफाल ले, तो ऐसी ही गुरु जी अपना एक मॉनीटर भी रखती हैं, जो सारा कंट्रोल क करता है, आगे मॉनीटर के आगे लागे, आगे आगे पार साथ, तो ये गुरु जी की पावर है, ऐसे वहाँ, दुनिया ऐसी नहीं है, कभी आप बड़े आने वाला गुरु जी का, मेरे ख्यार एक मिना, दो मिनने पहले, लोग अपने तियारिया शुरू कर देते हैं, कप कांची ड्रेस परनी, कांची ड्रेस परनी है, उस में भी गुरु जी को पहुँ शॉंख था, उनकी शॉंख तो आपको क्या बता हूं, उनकी शॉंख ही निराले शॉंख थी, एक दिन ऐसे, शर्मांती मैं क्या हां दिए, ए चोला तो बनना न, ऐ कपड़ा, उनको बहुँ शॉंख था, गुरु जी ये है, नहीं, गुरु जी ये, नहीं, नहीं, गुरु जी के कलर, चाहिए वो शर्ट के हो, जब बैंट के कलर हो, उनकी कलर भी टीपिकल कल, रांगर की और बात बता हूं, कि वहाँ एक दिन गुरु जी ऐसे थे, तो वहाँ के कोई मिनिस्टर आ आया था, इन्होंने का, गुडुजी उनको बला लो, बला लो. वो आगे, जब आये, तो गुरुजी तो अपनी स्मार्ट ट्रेश में खड़े हुएते, पैन शर्ट में खड़े थे. अब जब वो आए इन से बाते कर रहे हैं तो इन होने कहा साथ ही खड़े हो गए तो गुरु जी कि जी हमारे गुरु जी है तो वो थोड़ा सा न हरामी से देखा उसमें होटा कोई भूडे होंगे भगवी चोले वाले होंगे जा कुछ होंगे जब देखा गुरु जी ने बड़ी प्यारी प्रेंट शाद डाली हुए बड़े हराम से देखा गुरु जी करते, I am गुरु मॉर्डन गुरु पॉल्डन पकट प्टे लो I am गुरु, मॉर्डन गुरु तो ऐसे गुरु जी का रुटवा कैसे सिंपल थे गुरु जी ने गुरु जी को खिलाने वाला जा खिलाने वाला जा सेवा करने वाला ऐसा कुछ भी नहीं है अगर कभी किसी की सेवा लगती है वो जेनी की गुरु जी की सेवा नहीं वो अपने करम हम काट रहे है वो करम कटवा रहे है गुरू जी को क्या? वो तो यूश्वर है उनके लिए क्या कमी है लसी का मैं बता रही हूँ जो लसी नाम भी पड़ा कैसे ये गुरू जी जानने एक दिन मैंने देखा गुरू जी को ट्रीमे में लसी पला रहे थी बाई चांस क्या हुआ कि लसी मैंने बनाई घर में बना के गुरू जी के लिए लेके गई डोलो के अंदर वो डोलो आज भी है लसी का जब लेके गई तो गुरू जी ने लसी पी तो पी के बाहर आए, रूम से बाहर आए शार्मान टी मैं कहांजी ए तु मज़ा रखिया तो मैं मुस्क्रा पड़ी दोबारा फिर आदे घंटे बाद लसी भी बाहर आए शार्मान टी लसी बड़ी सुआद है तो फिर दीसरी बार देखा गुरू जी ने फिर वर्ड कहा लसी बड़ी सुआद है मैंने भी सोचा जो इंको लसी इतनी अच्छी लगी है तो मैं क्यों लसी बना के दूँ इंको तो लसी का प्रोसीजर जो था वो शुरू हो गया अब लसी शुरू हो गई बन निंग तो लसी का ऐसी होता था कभी हम लोग बाहर होते थे तेरा धून ट्राम कर ननिताल जबाहर तो घर में हमें किसी को ड्यूटी देनी पड़ती थी कि गुरू जी की लसी लेके जाओ काम पढ़ जाती थी मंदर से फोन आ जाता था ख्यार मांटी गुरू जी की लसी लेके आना अब लसी चलने लगी गुरू जी की चलती रही इतने में क्या देखा हमारे तो बच्छे ननी तर पढ़ रहे थे वो बच्चे जोटे थे जब दिली में शिव्ट हो गए क्योंकि हमारा रोज काम था गुरू जी के पास जाने का तब सातो दिन होते थे आज चार दिन तब साथो दिन होते थे शाम के टाइम हमारा काम था गुरू जी के पास जाना और बच्चों का काम था लड़ना अब डेली हो की लड़ाई बच्चों के लड़ाई में क्या एक छोटे चैनल के लिए टीवी रिमोट उसमें छुपा लिया मैंने ये चैनल देखना मैंने वो बच्चों की लड़ाई एक दिन में लसी लेके जा रही थी वो वक्त था गुरू जी का चोला छोडने से पहले का टाइम था कि ये वो भी कहा जा सेकता कि गुरू जी कैसे शुरू करते हैं और कैसे उस बात को फिनिश करते हैं ये उनकी लिला है लसी लेके जा रही थी तो रास्ते में फोन आया डाटर का कि ममा आज इसने ये करा तो मैंने इसको मार देना जान से बेटे ने फोन चीना इसने क्या करना तो मैंने मार देना अब बच्ची छोड़ चोड़ी कभी वो फोन पकड़े कभी वो फोन करें, रास्ता गुरु जी का, हमारे घर से मंदर का तेड़ घंटे का रास्ता, वो तेड़ घंटे का रास्ता भी मेरको भारी पड़ गया, मैंने लसी रखी हुई, जब फोन पे फोन आने शुरू हो गए, तो मेरको गुस्था पता कि इसके आया, क्यों कि गुर अगर लसी का ना हो तो मैं घर में जाके बच्चों को देखो मन में सोचा मैंने पहले बताया कि वो मन की बात कैसे जानते हैं अब वहां मंदर में गई तो नीचे लसी रखी रश था तो उपर फस्ट फ्लोर पे चड़के वहां अभी मैं बैठने की कोशिश करा तो सिंगल अंकल आ गए शर्माणती मैं क्या हम जी गुरुजी कहते डाक्टर ने मना किता लसी ना लेकिया यो यह देखो मेरे तो पेरों के नीचे धर्टी खिसे गई कि गुरुजी मैंने क्यों यसे मन में बात सोची यो फटा फटा लग जाता इनको पता चल जाता सेचे डे था संड़े को फिर में आई जब संड़े को वही बात गुरू जी केंदे डाप्टर ने मना किता लसी लेके नहीं आने उसके बात लसी कब माँगे गुरू जी ने जब उनकी पहली बरसी थी पहली बरसी थी तो सुबा का टाइम फ्राइडे को उनकी पहली बरसी थी वेडनस लेको मेरे को सुबह इसुबह आवाज है गुरू जी की लसी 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 तो मैंने कहा ये तो गुरू जी की आवाज है तो मैं किसको बताओं इतने में पता चला कि जी के में कोई सत्संग होता जी के बन में और गांटी है मैंने नौ बजे उनको फोन करा मैं कि क्या अंटी मैं लसी देके आ सकती हूँ तो सोच के उसने बताया कि कि हां ले आउ लसी मैंने उनसे पूछा कि कितने लोग आएंगे क्या है कितनी लसी होनी चाहिए उन्होंने बताया तो मैं लसी शुरू करी वेडनस डे को बनानी फ्राइडे को रेडी होके मैं वहां गई लंगिर के बाद साथ ही साथ लसी डिवाइड हो गई जब लसी डिवाइड हो गई सत्संग खत्म हो गया तो एक लेडी मेरे पास आई कि शर्मांटी आपकी लसी का सत्संग सुनके तो मैंने क्या करा घर में लसी बनाई मैंने कहा जे शुकी है ना लसी के इनको लसी बलाओं मैंने लसी बनाई और गुरू जी को बेश करी रात को ड्रीम में गुरू जी ने इतनी बड़ी टांट लगाई कांदे ऐ लफंडी है, ओकाल शर्मांटी ला कि आई थी, ओ लफ автомाल लेडी आई, कहती है आ गूरोजी को लफी पेश करी, और गूरोजी ने इतना गुसा करा, कांदे ऐ लफ लस्यांटी अधे ला कि आई गी, तो जो आवाज आ रही थी वो तब ही बार बार कह रहे थे कि लसी बना के ले किया पीशे 2016 में जब मैं आई थी यूएसे तो बेटे का फोन आया कि ममा गुरू जी आये थे मैंने का अच्छा कहता ट्रेंग डूम में बैठे मैंने बठाया गुरू जी को मैं गुरू जी क्या लो गए है तो अब घर में रेडी होगी लसी तो मैं बताओ कहा भूग लगाओ मैंने का बेटा घर का मंदर है उसमें भूग लगाओ कहता नहीं मेरा मन है कि बड़े मंदर में लेके जाओ तो ऐसे वो लसी मांगते हैं चौक लसी का तो लसी जब लसी का सथन शुरू हुआ तो कैसे वो नाम ये कह रहे है आंटी कि लसी का नाम कैसे बड़ा लसी आंटी तो वो नाम डालने वाले भी वो ही है नाम डालने वाले भी वो ही है हो सकते हैं कितने का हमारी करम काट रहे हैं वो तो ये था एक इनों ने कहा कि एक दिन में मंदर में बैठी थी छोटे मंदर में तो मैंने देखा रेड में रोन कलर की पड़ते थे चारो तरफ अब शुरू शुरू में गए हमें क्या शब्दों का था कि शब्द सुनने या तो शब्दों की तरफ तो मेरा ध्यान नी सच मुझ बताओं शब्दों की तरफ ध्यान नी होता था मेरा ध्यान गुरू जी की तरफ होता था कि गुरू जी कैसे बैठे हैं कैसे वो जल परशाद ले रहे हैं कर रहे हैं तो मेरा ध्यान पड़ों में गया मैंने मन में सोचा कि पड़े बड़े मेले हैं मन में सोचा पड़े बड़े मेले हैं जब सत्संग कहतम हो गया रात को गुरु जी अपने सीट से मेरे पास आके खड़े हो गया शर्मान्टी चलते चलते शर्मान्टी में क्या हाँ जी स्मेरे आई पढ़ दे सारे लोग आके लिया जाई ते तो आके लिया ये गुरुजी है एक दिन ऐसे कोई पंजाब की संगत आई हुई थी बहुत ठंड वर्ष रही थी गुरुजी के आदत थी कि जैसे संगत आई तुरंट उनको विदा कर देते थे चाहिए वो बंबे का हो चाहिए चंडिकर का हो चाहिए पंजाब का किसी भी इलाबे का तो पंजाब की संगत बैटी थी बार फॉब पढ़ी थी तो मैंने सोचा कि ये बचारी कैसे जाएंगे फॉब के अंदर ये संगत वापस कैसे जाएंगे जब रात को वापसी का टाइम हुआ शर्मा अंटी मैं कि हांजी गुरुजी एनान जोकते अपने कार ला जाओं एनान जोकते कार ला जाओं तो ऐसे वो मन की बाद जान लेते हैं वो आज भी जानते हैं एक और आपको बता देती हूं सीमा अंटी ने कहा वो एक वर क्या हुआ गुरुजी फॉन कैसे करते थे फॉन कभी ऐसा ने कि उनके पास फॉन होता था नई वो ऐसे हाथ से ऐसे फॉन नंबर यह नहीं होता था कि गुरुजी को नंबर पता है या क्या है वो अपना हाथ ही ऐसे करते थे फॉन टना टन लग जाता था के वरी घर में फॉन करना छोटी डॉटर थी वो प्राने फॉन होते थे वो अपने स्टाइल में बोलती थी उसो को पता नहीं कि गुरुजी फोन पे आया है वो इस अंदा लाइन वो इस पेकेंग क्योंकि नहीं नहीं वो सीखी थी उसने गुरुजी उतर से बोलते है मैं बोल रहे हैं गुरु बोल रहे हैं एक नमस्ते गुरुजी नमस्ते गुरुजी तो ऐसे एक दिन ऑफिस में ये बैठे थे हस्वेंट बैठे थे तो गुरुजी का फोन आ गया फोन उठाया शर्मा की कर रहे हैं गुरु जी की आवास कड़ का वाज होते थी ठेट पंजाबी बोलते थे शर्मा की कर रहे हैं गुरु जी आफिस से बैठा ले दो कपड़े पाके आजा फोन रख दिया जब फोन रख दिया तो इनको चिंता होई कि ये फोन तो गुरु जी का था तो ये क्या कह रहें दो कपड़े पाके आजा घर में इनको ने मेरे को तुरंथ फोन करा कि आज गुरु जी को पता नहीं क्या हुआ कि ऐसे ऐसे कह रहे थे तो मैंने कि ऐसे कह नहीं सकते कहते नहीं गुरु जी ने यही कह दो कपड़े पाके आजा आदे घंटे के अंदर इन्होंने दस फोन घर में करे जिंता में कि गुरु जी ने ऐसा क्यों कहा क्यों कहा मैं क्यों हो सकता उन्होंने कोई कल्यान हमारा करना क्योंकि उनके तरीके में क्या अलग अलग तरीके हैं क्या पता उन्होंने हमारा कल्यान करना हो कहते हैं तेरी अकल मारी गई हैं दो कपड़े पाके ऐसी हो सकता है इतने में गुरुजी का फोन आगे आदे घंटे के बाद शर्मा भी थे हैं कहते हैं गुरुजी आफिस हैं ते तु आया नहीं है तेर crew करना दो कपड़े पाके आजा गुरुजी करते हैं डुर zat गुरुजी शर्मा राख ऴ्हर्मा कि एक पाला है तेरो मैं करना दो कपड़े पाके टैची चा जा जा इंको गुरुजी ने जलंधर भिजना था कि SHlamya अंकत थे उनके किसी काम के दिलिए भीजना था तो गुरु जी का जब भी कुछ कहते थे दोबारा पूछने की हिम्मत नहीं होती थी कि गुरु जी क्या कह रहे था तो ये गुरु जी की रहात है ये उनकी कृपाया गुरु जी का मैं आपको बता रही हो कि उनकी आज क्या पावर है हमारी छोटी बेटी एक सेकंड में गुरुजी कैसे किर्पा गर्सा देते है एक मिंट तो बहुत दूर की बात है जब किर्पा गर्साने पे आती तो एक सेकंड में वो कैसे किर्पा गर्सा देते है हमारी छोटी टॉर्टर उनके सेकंड बेवी हुआ जो फर्स्ट बेवी था वो छे साल का था जब बेवी घर में आता बेटा उनका घर में आया सेकंड वाला तो बड़े बेटे को वो नगलक्ट कर गए भूल गए सर्दियों के दिन थे जनवरी का मन था ठान बहुत जादा थी बेटे को खांसी जुकाम बीमार टेंपरेचर हुआ बेटा बहुत डॉंग चला गया बीमार हो गया जब उसको दिखाया डॉक्टर के डॉक्टर ने उसको ये टेस्ट करें वो करते तुरंत इसको एसकॉर्ट हॉस्पिटल लेगा मंडे का दिन था एसकॉर्ट हॉस्पिटल गए वहाँ डॉक्टर ने टेस्ट लिखे कि ये ये बच्चे की टेस्ट करवा हो जब रिपोर्ट्स आई तो डॉक्टर ने उनको बुलाया कि आपके बेटे को ये प्रॉब्लम है ये है ये है ये इसका इलाज टॉन्टी फाइव येर्स है अब च्छे साल का बच्चा इसके पेंस्लिन के इंज्छन लोगे पेंस्लिन का एक ऐसा इंज्छन है कि जिसको बड़ा आदमी भी नहीं लगा सकता अब उसको पैंसलिन के इंजेक्शन डॉक्टर ने बोल दिया तो बेटा और दमाद वही रोने दोने लग गए डॉक्टर के सामने रोने दोने लग गए इतने में वो घर किसी तरह आ रहे थे तो मिर को आंदा वे उन्होंने फोन करा कि मम्मा ये ये बात हो गई तो तुरंद बेट पे गिर गए इतना उनकी मदरिन लौर हो रहे थी सारा परिवार हो रहा था जब भी मैं सारे देवताजी हुआ हैं वह कोई शुर सारे जितने गॉड्स उनको काटा फेर दिया ये कहा कि हमारे लिए कुछ नहीं है हमें तो धर्ती फर्जे हम उसमें समा जाएं ऐसे हमने कौन से करम करे हैं कि हमारे बच्चे को ये दिक्कत आए मैंने उसको डानता तब क्या करते हैं गुरु जी का तावा करते हैं गुरु जी की तरफ से हम खुद ऐसे खड़े हो जाते हैं मैंने का क्यों रो रही है गुरू जी है नहीं ममा कुछ नहीं है कुछ नहीं है गुरू जी है तुरन तो उसको डांट के मैंने कहा दो मित फ्रेश हो जो और गुरू जी के बड़े मंदर चलो बड़ी मुश्कल से बेटी को त्यार करा उनकी मदरे लोग, बेटा भी हमारा आगया बड़े मंदर में गए क्या उसको एक इतना किलटू परशाथ और वो समोसा दिया जब वापसी में आ रहे थे ये बताना चाहरे हो कि गुरू जी कैसे किरपा एक सेकंड में बरसा दिया उसकें बच्चे को सडेशन थी, होश ने थी वापसी पे जब वो तिवोली के पास हम आये वो बच्चा ऐसे अक्टे हो के खड़ा हो गया उसने बाद हो ऐसे स्मार्ट बढ़के ममा मैं ठीक हो गया हम उसके चेरे की तरफ देखे कितना उसका चेरे दमकरा घर आये बेटी को कहा मैं के अब मैं आपको रिटन देती हूँ वर्ड के किसी हॉस्पिटल में भी आप दिखा लो ये बच्चा ठीक है इसको कुछ नहीं है पर फिर भी मेरी बात का कोई विश्वास नहीं है नेस ने पापा से बोलके उसने मैंदन्ता एम्स जितने हॉस्पिटल बड़े बड़े हैं सब में एपॉइंटमेंट ली दोबारा टेस्ट करवाए टेस्टों में कुछ नहीं आया आप वो बच्चा बारा साल का है आप सोच सकते हैं कि कहां डॉक्टर ने कहा इसका इतने साल लगेंगे इलाज को कितने उसके वो निकाले उसने कि ये प्राउब्लम जे प्राउब्लम अन्यक्स ए ऐसे क्या था गुरुजी का जो सारा सफा जट कर दिया इतनी बड़ी पावर हो सकती है कि ये कौन कर सकता गुरुजी कर सकती है ऐसे उस बच्चे को रहमत बरसी एक सेकर ने उसी का दूसरा बच्चा जो हुआ कैसे गुरुजी अपनी डेट के पक्के है ये मैं बताने जा रही हूँ कि वो अपनी डेट के कैसे पक्के है दिसम्बर में फोन आया बेटी प्रेजनन थी कि ममा मेरी डॉक्टर ने कहा कि कोई डेट निकालो कोई अच्छी सी डेट निकालो आज कर वो चला हुआ जो भी फैशन कि उसी दिन ट्रिवरी हो जाएगी अच्छी डेट निकालो मैंने का हमने क्यों प्रक्तों की चक्रों में पढ़ना हमारे तो गुरुजी है गुरुजी से मैंने बूचा साथ जनवरी गुरुजी ने दिया डेट साथ जनवरी अब शे जनवरी को बेटी अड्मिट हो गई मुल्चत में जब साथ तरीक आई डॉक्टर आई डॉक्टर इंदो उसने देखा बेटी को टेमप्रेचर वो कहती मैं तो करे नहीं सकती आप ऐसे करो पंड़ सीख और कोई डेट निकलवा लो क्योंकि इतने टेमप्रेचर के अंदर मैं नहीं कर सकती बेटा ऐसा करो छुट्टी करो घर जाओ बेटी रोने लगी और धीरे से उसके पूछा कि ममा गुरुजी के तो साथ तरीक दी थी उसकी मदरे लो उनकी फैमली हस्बेंट सारे खड़े हुए थे जब बेटू के तो आंसू किरे बेटी के तो मैंने भी गुरुजी से कहा शावाश है मैं क्या शावाश मैं क्या मैं गया सम्तियों के आगे हुए जुटा टालवा दिया बेट साथ दी है तो देखो कितनी मन में कहा कितनी शरम आई मदर लो खड़ी सारे खड़े है तो भाट फील हुआ इतने में देखा दो मिन के बाद एक खशबू आई वो कैसे सुनते है खशबू आई तो मैंने खड़े थे हम लोग सारे मैंने का जी गुरुजी आगए है किसी का कोई रुस्पांस ने उसके बाद अगली खशबू आई तो मैंने सब को कहा खड़े हुए थे मेरी अपनी डॉर्टर खड़ी हुए थी बड़ी मैंने का जी गुरुजी आगए है किसी का भी कोई रुस्पांस ने अब जब तीसरी बार कुश्वू आई तो मैंने कहा जोर से आवाज देके मैं कहा गुरुजी आचुके है दो मिन के बाद बेटी को दिक्कत आई फॉरन डॉक्टर आई नर्से आई वो क्या था कि वाटर बैग बस्ट हो गया अब वाटर बैग बस्ट हो गया तो वो तो होना ही होना हमें तुरंत बाहर चलिये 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 बाहर 7 जनवरी जो गुरु जी ने डेट दे रखी थी 7 जनवरी को 7 वजे उनके देटा हुआ यह गुरु जी अपनी डेटों के भी पक्ति है गुरु जी से जो भी मांगो पियार से शर्था से के लोग कोनेक्शन कैसे बनाई पूछते हैं की कोनेक्शन बनता कैसे है उनके साथ आज तो इजी कोनेक्शन है बहुत इजी करती है एड्मिशन भी इजी करती है उन्हों नहीं तब बड़ी टाफ़ एड्मिशन होती थी कुरुजी करते है उनकी साथ प्यार शड़ और अनकंडिशनल लव उनको मानो मागो मत जब आपने उनको मान लिया तो सारी चीजें आपको अपने अप मिल गए वो तो देने के लिए बैठे हैं आप लेने वाले बनो लेने के लिए एक प्यार तो चाहिए शड़ा चाहिए विश्वास सहिंग पर भरोसा रखो भरोसा रखोगे तो सब कुछ पालोगे हजारों सबसंगे कितने मर्जी करते जाओ वो खत्म ने होती तो बहुत अच्छा लगा आप सब लोगों की परशन करके बहुत अच्छा गूश्टार चाहिए गूश्टार चाहिए जिद आप मत्या ने है। अच्छार बूंचार लोगवी ट्रॉंचा य॥र्टार ने हो खत्राउट ने हो खत्तों ने है। उप्टार्ण सबस्टार।